इंडियन रेलवे दुनिया के सबसे बड़े रेल नेटवर्क्स है। वही बात की जाए रेलवे स्टेशनों की तो हमारे देश में करीब 8500 रेलवे स्टेशन है। ऐसे में आज हम आपको एक ऐसे रेलवे स्टेशन के बारे में बताने जा रही हैं जो देश का सबसे भूतिया रेलवा स्टेशन माना जाता है। इस रेलवे स्टेशन पर शाम होने के बाद लोग नज़र नहीं आते हैं। इतना ही नहीं अगर रात में यहां से कोई ट्रेन ग देश का सबसे भुथा रेलवे स्टेशन माना जाता है। यहां शाम पाँच बच कर तीस मिनट के बज़े के बाद कोई भी इनसान नज़र नहीं आता है। यहां पर जाने से लोग थर-थर कापते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि यह स्टेशन कहां है। तो आईए हम आपको इसके बारे में अधिक जानकारी देते हैं। यह भूतिया रेलवे स्टेशन बंगाल के पुरुलिया में हैं जिसका नाम बेगुन कोदर है। यह स्टेशन करीब 42 सानों तक बंद रहा जिसके पीछे का कारण जानकर आपको हैरानी होगी। दरसन स्थानिय लोगों का मानना है कि इस स्टेशन पर एक लड़की का भूत है इसलिए शाम पोते ही लोग यहां जाने से थर-थर कापते हैं। बेगुन कोदर रेलवे स्टेशन 1960 में शुरू किया गया था लेकिन साथ साल बाद ही इसे बंद कर दिया गया। हालां की साल 2007 में इस स्टेशन को फिर से शुरू किया गया है लेकिन आज भी लोगों का मानना है कि यह जगा भूतों का अड़ा है। यह स्टेशन काफी वीरान जगा पर है आसपास की इमारते भी काफी डरावनी लगती हैं। इस स्टेशन पर कोई प्लाटफॉर्म भी नहीं है। कोलकाता से 260 किलोमीटर दूर इस भूतिया स्टेशन पर केवल 12 बाई 10 फीट का एक टिकट काउंटर बना हुआ है। कहा जाता है कि संथाल जनजाती की रानी लाखन कुमारी ने इस स्टेशन को शुरू करवाया था। लाखन कुमारी ने स्टेशन बनवाने के लिए रेलवे को काफी अधिक सबसिडी दी थी। स्टेशन शुरू होने के बाद कुछ सालों तक यहां सब थीक ठाक था, लेकिन फिर यहां कुछ अजीबोगरीब घटनाए होने लगी. दरसल कुछ ऐसी अफवाह थी कि इस स्टेशन पर एक ट्रेन दुर्गटना में एक लड़की की मौत हो गई थी, जिसके बाद वर्ष 1967 में बेगुन कोदर के एक रेलवे करमचारी ने यहां एक महिला का भूत देखने का दावा किया. लोगों ने बताया कि इस रेलवे स्टेशन की पट्रियों पर एक लड़की नजर आई जो सफेद कपड़े पहने थी. धीरे धीरे स्टेशन के बारे में कई कहानिया प्रचलित होने लगी. यही कारण है कि इस स्टेशन को हॉंटेज स्टेशन के नाम से जाना जाने लगा. स्टानिय लोगों के मुताबिक जब स्टेशन खुला तो स्टेशन मास्टर को ट्रैप पर एक महिला नजर आई. आज भी इस जगह से जुड़ी भूतों की कहानिया काफी फेमस है.